अगर आपको आज का एपिसोड पसंद आए तो the blank page official को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और bell icon को प्रेस करना मत भूलिएगा। Nikki Helay UnitedNations के अंदर अमेरिका की सफ़ीर हुआ करती थी ट्रंप के दौर में। उन्होंने एक अजब सा आर्टिकल लिखा है फॉरेन पॉलिसी के अंदर। अब ये पढ़ के मैं ज़रा थोड़ा सा परेशान हो गया हूँ कि ये क्या लिखा है उन्होंने। वो बाइडन इंतज़ामिया से कह रही हैं उस आर्टिकल में कि अमेरिका की जो आलमी ताकत है ना, इसको बढ़ाने के लिए India के साथ हमारा जो Alliance है ना, इसको फॉर्मलाइज़ किया जाए, फॉर्मलाइज़ किया जाए, फॉर्मलाइज़। उन्होंने कहा है कि भाई देखें ना, India के पास दस लाख के ऊपर फ़ौज है, इतनी बड़ी नेवी है, इनके पास स्पेस प्रोग्राम है, ऊपर से आप इनकी हिस्ट्री देखें तो हर दौर में ये हमारे दोस्त रहे हैं, कभी भी इन्होंने हमारे ख़िलाफ़ जाकर कोई काम नहीं किया, तो इनके साथ ज़रा फॉर्मलाइज कर लेना रिलेशंस। अब इस पर बड़ी ज़बरदस्त वाह वाह तो Nikki Helay साहिबा की हुई है, लेकिन मुझे एक बात तो बताएं कि India ने अमेरिका के साथ सारे अहम तरीन सिक्योरिटी पैक्ट्स कर डाले हैं, चाहे वो बीका हो, logistic exchange memorandum of agreement हो, communication compatibility and security agreement हो, सारे के सारे अहम तरीन जो एग्रीमेंट्स हैं India पहले ही कर चुका है। अपना डिफेंस सिस्टम इन एग्रीमेंट्स के ज़रिए अमेरिका के सामने प्लेट में रख के बैठा हुआ है। अमेरिका को सब पता है कि इनके पास क्या क्या चीज़ें हैं, कुछ खुफिया नहीं है। चीन से अलग से दुश्मनी उन्होंने मोल रखी है हमेशा हमेशा के लिए, एग्जिस्टेंशियल थ्रेट अपने लिए पैदा कर चुका है। और उधर से अमरीकियों ने इसका मतलब है कि अभी तक India के साथ रिलेशंस को फॉर्मलाइज ही नहीं किया। ये क्या बात हो गई? अभी तक इनफॉर्मल रिलेशन है ये सब करने के बावजूद भी। भाई Nikki Helay कह रही है ना कि it's time to formalize an alliance with India, तो अभी तक जो था वो क्या था, ये तो कोई समझा दे क्या था अभी तक जो हो रहा था। यानी सब कुछ दे दिया अपना India ने डिफेंस के शोबे में अमेरिका को, और अभी तक it means India formal relation ही कायम नहीं कर पाया ये सब कुछ करने के बावजूद भी। ये तो बड़ी ही हैरान कुन और परेशान कुन सी बात है। देखें, एक होता है फॉर्मलाइज्ड रिलेशन जैसे इसराइल और अमेरिका का है, एक होता है इनफॉर्मल टाइज, यानी कि वो ऐसे ही होते हैं बस फजूल से। अमेरिका आपके किसी भी ऑब्जेक्टिव के हसूल के लिए कमिटेड नहीं है। मतलब मुझे फिर ये बताएं कि अगर India के इनफॉर्मल ताल्लुकात हैं अभी भी अमेरिका के साथ, सब कुछ करने के बावजूद भी उनको अपने उन्होंने जो मांगा India ने कर दिया, इसके बावजूद भी अगर इनफॉर्मल टाइज हैं तो फिर मुझे ये बताएं कि India अमेरिका और अफ्रीका के किसी छोटे मुल्क और अमेरिका के जो रिलेशन है उनमें क्या फ़र्क है? उन दोनों की नौइयत तो सेम हो गई ना फिर। इनफॉर्मल वो भी इनफॉर्मल है, अफ्रीका का छोटा मुल्क कोई उसके साथ भी ताल्लुकात होंगे तो वो इनफॉर्मल ताल्लुकात हैं, India के साथ भी इनफॉर्मल है। इसका मतलब है अमेरिका India के एयर बेसेस, उनकी नेवी, उनकी फैसिलिटीज़ सब यूज़ कर सकता है मुआहदे के मुताबिक जो उन्होंने कर रखे हैं अभी तक। मोदी साहब ने अमेरिका को हर वो चीज़ दी है जो कि अमेरिका ने उनसे मांगे हैं, सारे मुआहदे किए हुए हैं। उधर से वो अब भी इंप्रेशंस दे रहे हैं अमरीकी कि हमारे और आपके जो टाइज़ हैं वो तो इनफॉर्मल हैं सर जी, किधर आप घुसे चले आ रहे हैं, हमसे क्यों मदद मांग रहे हैं, इनफॉर्मल है हमारे और आपके जो ताल्लुकात हैं।
अलबत्ता चीन ने Nikki Helay के इस आर्टिकल पर India को टोकते हुए कहा है कि आपने जो अलायंस किया है अमेरिका के साथ या मज़ीद जो भी शोबदाबाजियाँ आप दिखाएंगे, इससे आप अपनी जो तारीख़ी आपकी पावर फैंटेसीज रही हैं कि ये पूरा का पूरा साउथ एशिया का रीजन हमारा जोन ऑफ इन्फ्लुएंस है, इसको तो भूल जाएं आप, इसको भूल जाएं। China ने अपने सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स के ज़रिए India को कहा है कि alliance with US will crush India's great power fantasies. अच्छा, ये याद रहे वैसे कि ये जो Nikki Helay है ना, ये अमेरिका के अंदर इसराइल और India की जो सबसे बड़ी हामी है, she is one of them. Israel को तो समझ में आता है, चले वो तो ट्रेडिशनल एक अमेरिका का स्टांस रहा है, लेकिन India के साथ इनकी जो हमदर्दियाँ हैं ना Nikki Helay साहिबा की, इसका ज़रा एक ज़ाती पहलू भी है इनका, और वो ये है कि Nikki Helay के जो अब्बा जान थे ना, उनके वालिद मोहतरम, ये असल में इंडियन पंजाब से माइग्रेट करके अमेरिका गए थे, वहीं पर सेटल हुए थे फिर। तो वो जो उनका एक ज़ाती कनेक्शन है ना, पर्सनल एक कनेक्शन India के साथ, वो भी बड़ा एक माना रखता है, वो भी एक फैक्टर प्ले करता है इनके प्रो India स्टांस के पीछे। बहरहाल वैसे इंतहाई दर्जे की एंटी China और एंटी Pakistan भी सियासतदान ये मानी जाती हैं। ऐसा कहा जाता है कि ये जो है वो एंटी China और एंटी Pakistan है। आपको याद है BroaderView के अंदर हमने बात की थी कि जब India की रूस के साथ बड़े ही बेहतरीन ताल्लुकात हुआ करते थे बचपन में, आज से कोई 20-25 साल पहले, बचपन में, India के बचपन में, तो बचपन में जो India के बड़े ज़बरदस्त ताल्लुकात हुआ करते थे रूस के साथ, तो Pakistan को काउंटर करने के लिए रूस से कहलवा के India ने ताजिकिस्तान में एक एयर बेस लिया था। आपको याद होगा, इस पर हमने बात की थी BroaderView के अंदर कि उन्होंने बेस लिया था उस ज़माने में, अपनी एयरफोर्स के लिए उन्होंने ये बेस लिया था। और अगर आप नक्शा देखेंगे ना तो ताजिकिस्तान बिल्कुल Pakistan के ऊपर है और उसका बॉर्डर जो है वो China के साथ भी लगता है। तो India ने रूस की मेहरबानी से ये बेस ले रखा था, which was probably their only base outside India. तो Nikki Helay इस तरफ भी इशारा कर रही हैं। Nikki Helay कह रही हैं कि India के ज़रिए ना हम CENTRAL ASIA में अपनी खोई हुई ताकत हासिल कर सकते हैं। कैसे हासिल कर सकते हैं ये हम आपको बताएंगे तो थोड़ा आपको हंसी भी आएगी, लेकिन हंसने की कोशिश मत करिएगा <laughs> क्योंकि ये उन्होंने वाकई में सजेशन दी है। वो कह रही हैं कि जब हम अफगानिस्तान से फ़ौजें निकाली हैं ना तो हम अपना पावर गंवा चुके हैं CENTRAL ASIA के अंदर, तो उधर हमारा कोई अड्डा भी नहीं है, लेकिन India के पास तो वो फारखोर वाला जो ताजिकिस्तान के अंदर अड्डा है ना, वो तो है ना, तो उसको तो हम यूज़ कर सकते हैं ना। वैसे बड़ी हैरत हुई मुझे, लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत हैरत हुई कि Nikki Helay इतनी सीनियर काबिल डिप्लोमेट हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वो इस तरह की बातें करेंगी जो कि बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं है। सलाह ये दे रही है कि India से फॉर्मल रिलेशंस कायम करें और इसी अड्डे के लिए यहाँ पे आप बैठेंगे, बड़ा आपका फिर से असर हो जाएगा दोबारा CENTRAL ASIA के अंदर। बताएं आप कैसे सुहाने ख्वाब हैं। China वैसे ज़रा Nikki Helay साहिबा को ज़रा रियलिटी याद दिलाते हुए कह रहा है ग्लोबल टाइम्स के ज़रिए कि हेली साहिबा, जिस एयरबेस की आप बात कर रही हैं ना, इसके अंदर ना जंगली घास उगती है अब। इसके अंदर जंगली घास उगती है, कोई नहीं होता, इसमें घास उगती है अब। सिर्फ India India कोई नहीं यहाँ पे, कुछ भी नहीं है, घास है। और ये याद रखें कि ये जो ताजिकिस्तान है ना, ये हमारा China के शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है और बाकी के सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स की तरह इनके साथ भी रूस के गहरे रिलेशंस हैं। तो आपको क्या लगता है कि बीजिंग और मास्को आपको यहाँ पर आके बैठने देंगे? ऐसे ही घूमते घामते आप आ जाएं, बैठ जाएं यहाँ पर, आपको लगता है ऐसा? बल्कि एक बात बताऊँ मैं आपको, Chinese have got some good sense of humour. वो कह रहे हैं कि ये जो अमरीकी होते हैं ना, ये एक बड़े से डेस्क पे बैठ के दुनिया के नक्शे का गोला हाथ में रख के उसको इधर उधर करके देखते रहते हैं और उनको मज़ा आता है ऐसा करने में। अच्छा यहाँ पर होंगे तो क्या होगा, यहाँ पे होंगे तो क्या होगा, इस तरह करने से उनको मज़ा आता है, चाइनीज़ कह रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि जो बातें Nikki Helay साहिबा ने की हैं ये सिर्फ लफाजी हैं, खोखली बातें हैं, इनका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है दूर दूर तक। The generals in the Pentagon will only frown when seeing such suggestions. तो India के अंदर भी जो खुशियाँ मनाई जा रही हैं Nikki Helay साहिबा के इस तरह के सजेशन से कि चलो कोई तो वहाँ पर लॉबिंग कर रहा है हमारे लिए, it won't work. ये ऐसे ही है बस, ये काम नहीं करेंगी, इसमें सोचना भी वैसे फजूल है। और जनरल्स जो होंगे पेंटागन में, China कह रहा है कि वो भी इसको हंसी में उड़ा देंगे, वो तो इस पर सोचेंगे ही नहीं, फजूल सा आइडिया है। और Nikki Helay साहिबा के इस आर्टिकल से वैसे ये बात तो चलें कंफर्म हो गई, हम BroaderView के अंदर जो कहते रहते हैं कि सेंट्रल एशिया से अमेरिका आउट हो चुका है। ये बात हम कई बार कह चुके हैं BroaderView के अंदर कि सेंट्रल एशिया हैज़ गॉन, अमेरिका के हाथ से जा चुका है, अमेरिका अब वहाँ पर नहीं है और आसियान में भी बड़ी हद तक अमेरिका जा चुका है। अब सिर्फ जो लड़ाई है, जो पावर स्ट्रगल चल रही है, वो चल रही है सिर्फ और सिर्फ साउथ एशिया के अंदर। साउथ एशिया में भी सिर्फ एक मुल्क बचा हुआ है, India. India जिस दिन अमेरिका के हाथ से गया तो यहाँ साउथ एशिया भी उसके हाथ से गया। साउथ एशिया में अमेरिका का असर India के ज़रिए सिर्फ अटका हुआ है। बाकी के जो ममालिक हैं उनके ऊपर वो धौंस धांधली पाबंदियाँ ये तो वो तो एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट, इस तरह करके अमेरिका अपना ग्लोबल ऑर्डर बचाने के चक्कर में है, लेकिन ये ऑर्डर बचता हुआ नज़र नहीं आ रहा। ये हम आपको बता दें। देखें ना, टर्की के ऊपर पाबंदियाँ उन्होंने एफ ए टी एफ में ग्रे लिस्ट में ऐसे ही डलवा दिया। एस फोर हंड्रेड उन्होंने लिया, रशिया की तरफ डाइवर्ट हुए ज़रा सा तो उन्होंने उनको एफ ए टी एफ में डाल दिया। ये जो टूल्स हैं ना, असल में ये अपनी अफादियत खो चुके हैं, जिनके ज़रिए अमेरिका दुनिया पे हुक्मरानी कर रहा है, ये अपनी अफादियत खो चुके हैं। बहुत सारे मुल्क इनको अब सीरियसली ले नहीं रहे। It's just a matter of time कि जो China के इंस्टीट्यूशंस हैं, बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि China के अपने हैं, इवन सोशल मीडिया के अंदर भी उन्होंने अपनी चीज़ें बना के रखी हुई हैं। यानी कि जो सोशल मीडिया के अमेरिका डोमिनेटेड जो एक प्लेटफॉर्म्स हैं, जो कि अमेरिकी कंपनियों के हैं, जो और या वेस्टर्न कंपनियों के हैं, उनसे बिलोंग करते हैं, China ने उनके अल्टरनेट भी बना के रखे हुए हैं। तो it's just a matter of time कि China कब आकर I M F, World Bank, F A T F जैसी तंजीमों को रिप्लेस करके अपना एक नई तंजीम में लेकर आएंगे रशियंस के साथ मिलकर। ये जो एक वर्ल्ड ऑर्डर होगा ना इनका बनाया हुआ, ये बिल्कुल अपोजिट होगा अमेरिकन वर्ल्ड ऑर्डर से, और इसमें अमेरिका की कोई जगह नहीं होगी। ये हम आपको बता दें, अमेरिका की बिल्कुल छोटी सी जगह होगी। ऐसे जैसे बीच में रशिया नहीं हो गया था सोवियत यूनियन के टूटने के बाद, तो थोड़ा सा एक इररिलेवेंट सा मुल्क हो गया था दुनिया से, अमेरिका कुछ ऐसा हो जाएगा, कुछ इस तरह का हो जाएगा उस नए वर्ल्ड ऑर्डर में, और वो अपनी अफादियत खो बैठेगा। उसके जो इदारे होंगे उन पे ज़्यादा रिलायंस रहेगी नहीं। अब देखें ना, UnitedNations अमेरिका का डोमिनेटेड एक इदारा रहा है हमेशा, लेकिन कौन जाता है आजकल यूएन में? यूएन कौन सा मसला हल कर पाया है? रिसेंट अगर आप माजी में देखें, सत्तर सत्तर साल पुराने मसले उसके अंदर पड़े हुए हैं, वो हल नहीं हो पा रहे। तो Nikki Helay साहिबा के इस ये जो आर्टिकल है इसके ज़रिए ये भी चीज़ एक साफ़ तौर पर नज़र आ रही है कि अमेरिका के जो एक वर्ल्ड ऑर्डर है बनाया हुआ, वो मुख्तलिफ़ हिस्सों में उस, उसमें अमेरिका की अफादियत कम हो रही है, उसका जो असर है वो कम हो रहा है और China उसकी जगह पर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आता जा रहा है।